तो कैसे हैं आप सब बढ़िया, I hope सब अच्छे होंगे, आप देलाइक हो कुस्छ रोज नया सीख रहे होंगे, और आगे भी नया कुछ सीखते रहेंगे, तो यार इसी positive note के साथ, मैं आपको आज की वीडियो इंट्रिटीस करता हूँ, आज हम रिट्क्योट का question no.632, जो कि यह smallest range covering elements from k-list, आज हम यह solve करने वाले हैं, इसमें भी यार प्राइटिक्योट का questions का कुछ pattern रहता है, वही pattern यहां भी पॉल्लोने वाले हैं, जो भी प्राइटिक्योट के जो हमारी series चल रही है, उसमें हम कुछ different pattern सीख रहे होंगे, तो हर pattern पे एक नाएक वीडियो में बना प्राइटिक्योट के इस वीडियो को स्टाइट करते हैं, तो सबसे वेला हमारा काम रहता है, प्रब्लोन स्टेटमेंट बहुत ध्यान से बढ़ना, तो अबर प्रब्लोन स्टेटमेंट से इस, यूर गवन k-list of sorted integers in non decreasing order, okay, find the smallest range that covers at least one number from each of the k-list, that means we have been given some list, we have to find that interval that should contain at least one element of each list, यानि हम एक ऐसा interval लेना है, find करना है, L और R interval find करना है, जिसमें की न, हर list का एगनेक element लाय कर रहा हूँ, उस range में, ठीक है, इस टाइक हमें interval find करना है, और वो smallest होना चाहिए है, और इसमें definition दी है, अगर a, b एक interval है और c, d एक interval है, तो अगर हमारा b minus से smaller है, d minus c से, तो हमारा क्या होगा, हमारा a, d, a interval है, और c, d, a interval है, ठीक है, इसका difference मान लेने d1, इसका difference मान लेने d2, अगर d1 हमारा less than d2 है, तो हमारा कौन सा better interval होगा, a, b वाला, लेकिन अगर हमारे d2, question d1 हो रहा है, अगर, तो हम उस case में क्या करेंगे, जो भी हमारा a या c में से, जो भी हमारा smaller element होगा, व बदब better interval की definition लोगों ने दे रखी है, अगर अगर constraints देख लेते हैं, constraints हमारे क्या कहते हैं, हम पस जो भी numbers है, numbers यानि हमारा पास एक list of list दे रखी है, यानि easy words में का हूँ है, आपके बास case order list दी है, non decreasing order, तो हमारा पास कितनी list दे रखी है, 3500 list दी है, और एक list में कितने elements है at max 50, 50 maximum elements आएंगे, ठीक है, एक हर एक list में, और हर एक जो number है, वो कहां से का तक लाई कर रहा है, minus of 10 to the power 5 से लेके 10 to the power 5 तक लाई कर रहा है, and number is sorted in non decreasing order, यानि जो list है, वो हमारी सारी non decreasing order में sorted है, तो एक बार, first वाले, हम example में एक बार, ये try run करके लेख लेके, उसमें दे र valid answer होगा, कैसे, 20,24 में, first list का, 24 आ जाएगा, second list का, हमारे 20 आ जाएगा, और third list का हमारे 22 आ जाएगा, तो हमारे smallest एक valid interval होगा, तो इस interval को निकाले कैसे, तो इस interval को निकाले के लिए हम क्या करेंगे, और मैं पूछूँ आप से, एक ऐसा interval पूछूँ मैं, जिसमें ना, जो जिद्धे भी given list है, उसके सारे list के, पहले-पहले वाले जो numbers है, first numbers है, वो सारे आ जाएगा, तो आप क्या बोलोगे, कि, मैं आप मेरे से बोलोगे, कि, जो हमारी first elements है, हर list के, उन में से एक minmax निकाल लूँ, और वो हमारे interval हो जाएगा, सिर्फ first elements के लिए, ठीके, ऐसे तो आप को hint दूँगा, उन hints को try करना, फिर आप कोछिश करना की problem बनता है नहीं बनता है, अगर solution हो जाता है, तो अच्छी बात है, बनना आगे हम continue करेंगे, हमारी first hand क्या करती है, try to find answer using first elements from all list and then, and find this range from this data, यानि try to find answer using first element from all list, यानि सबस्पहले start क्या करो, first elements से start कर दो, ठीक ह सारे जो first elements है, हर लिस्ट का, तो से एक range बनाओ, हम सबसे बहले, l, r की range बनाओ, ठीक है, try to compress above answer by compressing range by shifting minimum element close to the maximum element, तो जो हमारे l और r आ रहे है, इस वाली hint में से जो l और r निकल के आ रहे है, l, r, जो सबसे पहले interval आएगा, first element के लिए है, हर लिस्ट के, ठीक है, जो हर लिस बनाओ, उसके लिए अगर मैं एक interval निकाल हूं, तो एक l, r मिल जाएगा, कैसे, mean और max n काल के, mean हमारे के हो जाएगा, l और maximum हो जाएगा, हर लिस्ट के first element में से, जो भी हमारे minimum होगा, वो जो भी हमारे maximum होगा, हमारे r हो जाएगा, घीक है, जैसे मैंने l और r निकल लिए, हम कि का करुखा जो अल है इसको आगर के खोशिस करों मौन कि क्यूं क्योंकि हमारी जो हैके इंकुरी आख रेऑ हो हमारी इंकुरीजियर में इंकुरिजिजिच्ट में अफ़ मिन वाली वेल्य को अर्के और क्लोस ला सकता हूं तो मैं जो अर्क रवेल्य है उसमें से ल वाली वेल्य को मिन वाली वेल्य को आर के क्लोस लाने की कोशिश करूं ओके, try to compress above answer by compressing range by shifting minimum element close to the maximum element कि यह माधी दूसरी हिंट होगी can you use priority queue, min priority queue to keep traces of all elements and maximum variable to keep trace of max elements यानि क्या आप हम priority queue पे यूज़ कर सकते हो, min priority queue का minimum values trace करने के लिए जो हम second hint में क्या कर रहे है, L value को तो right में shift कर रहे है, R के close तो L value जो हमारी min value है, इसे right के close लाने की कोशिश कर रहे है, तो इसके लिए हम क्या minimum predicutes कर सकते हैं, अब यह चीज सोचो इस बारे में ठीक है, और वीडियो को यह पे बास करो, और इस बारे में चीज़ों को सोचो, यह कैसे हो सकती है I hope आपने चीज़ों को सोचा होगा, अगर आपसे solution हो गया तो well and good, बढ़ना हम अभी solution approach आगे बढ़ाएंगे, ठीक है 24 and 26, second list के हमारी 0, 9, 12, 20, last list के हमारी 5, 18, 22, 30 तो हमारा पहला काम क्या है, एक valid interval तो निकाल दे रहे हैं, valid interval, valid interval क्या होगा, जो हमारी first values होना मैं काम करता हूँ, सारी first values को लेके एक interval बनाने के कोशिश्च करता हूँ, जिसमें कि जो हमारी सारी list के first values हैं, कम से कम वह तो आ जाएं तो हमारी interval क्या होगा, हमारी जो भी सारी first values हैं हर लिस्ट की, उनमें से minimum हो जाएगा हमारा L, और maximum हो जाएगा हमारा R, तो हमारी पास एक interval आ गया 0, 5, एक interval यह होगा, ठीक है, अब देखो, जब यह हमारी 0, 5 interval है, तो हमारी difference कहाएगा, 5-0 ठीक है, तो यानि हमारा 5 length का interval है, अब मैंने जो minimum element देखा, minimum element कहाँ से आ रहा है मेरे पास, minimum आ रहा है, second list का first element जो है, वो हमारा minimum है भी, तो मैं इस वाली minimum element को राइड बार shift कर दे रहा हूँ, यानि 0 से मैं राइड बर shift करूँगा, राइड बर जैसे shift करूँगा, तो हमारा ये में चीज़े चेक करूँगा अभी, अभी कलें, ये, अब मैं इन तीन numbers को लेके, एक interval बनाने ही क्योशिश करूँगा, जैसे हमारा 0 हटा, तो 0 हटी जाएगा यहाँपे, और 9 आ जाएगा यहाँपे और हमारा 4 आ जाएगा यहाँपे, क्योंकि, ऐसा क्यों हो आए, मैं आपके बताता हूँ, शुरू में हमारे पास क्या आता हूँ, 0, 5, 0 के अगला largest क्या है, 4 है, अगला largest क्या है इसका, इसका अगला largest है हमारा 5, और यहाँपे हमारा largest तो 5 ही रहेगा, बट जैसे हमारे 0 तो उस आने की कोश्च करी, तो 0 की जगा हमारे क्या गया, 9, ठीके, और हमारे maximum element क्या हो गया, 9, ठीके, तो left में तो हमें smaller value रखनी थी, अब अगली smaller value क्या है, 4, अगली smaller value क्या है, 4 आईगी, तो मैं क्या करूँगा, अगला इंटर्वल आ जाएगा, 4, 9, यह अगला इंट shift करता रहाँगा, minimum element, right वाले element के तरफ shift करूँगा, close लाँगा, तो मेरे क्या होगा, क्या पता, कभी न कभी, हमारे जो interval है, वो string हो जाएग, compress हो जाएग, ठीके, अब इसको आगे बढ़ाते है, हमारे इसके नीचे आएगा 5, इसके बाद में आएगा 9, ठीके, यह चेन मे 5 और 9, एक sortie order में नमबर से लिख लिए, अब suppose, जो 4 नमबर है, वो कहां से आ रहा है, अब ध्यान दोगे, तो 4 नमबर है, वो हमारे पहली लिस्ट का पहला नमबर है, तो मैं क्या करूँगा, इस पहली लिस्ट के पहले नमबर को, 9 के और close लाने की कोश्च करूँगा, जै पहले यह थी, अब यहां से अटकर यह हो जाएगा, कि हमारी नहीं कंस्ट्रिशन हो जाएगी, तो हमारा 4 कट जाएगा, 4 की जगा हमारा क्या आ जाएगा, 10, 10 का पर आएगा, 10 इसके बिचे सला जाएगा, और 9 की जगे भी 10 हो जाएगा, तो हमारा 9 की जगे बन जाएगा, 5,10 5 के पिछे 9 9 के पिछे 10 इस तरीके से जो है ना जो left minimum element है मैं उसे right या ले जो हमारा largest element है अभी तक कासी iteration में मैं सके past आने की खोशिश कर रहा हूँ और जैसे हमारा past आने की खोशिश कर रहा हूँ तो हमारा पुराना वाला minimum element है वो हटेगा और एक और नया element आजाएगा ठीक है जैसे वो नया वाला element आएगा तो मैं ऐसे chain में लगा दूँगा सौर्टर में और जो हमारा अगला minimum element है suppose यहाँ पर example देता हूँ और जैसे हटा हमारा और की जगर 10 है 10 हमारे chain में पोच जाएगा चेन में सौर्टर में लग जाएगा और उस चेन में जो भी हमारा अगला smallest element है 5 5 यहाँ पर आगया तो हमारी जो चेन है ना वो सौर्टर में मैंटेन रहेगी जैसे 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 उसमें नई वैल्यूस एड़ होते रहेंगे इस चेन के अंदर अगली smallest value है ना जैसे यहाँ पर 5 थी अगली smallest value तो हमारी मिन की जगह ले लेगी और जो मारा मैक्स है ना मैक्स हमारा साथ साथ अपडेट होता रहेगा maximum ठीक है अगर maximum बढ़े रहा तो अपडेट होता रहेगा यह अप्रोच चल क्यों लिए यह सोचने वाली बात है वह इसलिए मैं आपको mathematical थोड़ा प्रूप दे देता हुआ था शुरू में हमारा क्या था शुरू में हमारा इंटेवल क्या रहा था और सारी 0 कमा 5 चार्टिंग में हमारा 0 कमा 5 था जीरो जो नंबर आ रहा था हमारा सेकंड लिस्ट का पहला नंबर था अब जो जीरो है ना क्योंकि हमारी लिस्ट जो है इंक्रिजिंग अर्डर में सॉटेट है तो अगर मैं 0 का next element उठाने की कोशिश करूँ तो क्या पता यह 5 के और क्लोज आ जाए आ सकता है ना 5 के और क्लोज में क्या करूँगा जो भी minimum element आते या रहे ना मैं उन्हें maximum element के और क्लोज दाने की कोशिश करूँगा तो हमारे 0 था second list का पहले element हटाके मैं इसका next element उठाने की कोशिश करूँगा क्योंकि numbers जो हमारे increasing order में है ना non decreasing order में हमारे store है ना हमारे list में numbers तो जैसी मैं अगला ठाऊंगो ना वो क्या पता 0 से बढ़ा हो और 5 के और क्लोज हो 5 के बास आजाए क्या हो जो हमारे क्या होगा जो भी अगला minimum element होगा ना 4 यहां पर इसकेस में वो हमारे update हो जाएगा और जो हमारे maximum element था ना वो भी update होगा 9 से क्योंकि हमारे अगला जो element एड कर रहे ना वो हमारे max element से बढ़ा है तो वो भी update हो जाएगा हमारे यह नया interval आ जाएगा कुल मिलाके अगर मेरे पास मेरे पास यह था ना पहला consideration तो मैं क्या कर रहा हूं इसको इस मेंसे जो minimum element है ना उसे अटा दे रहा हूं को maximum element की तरफ लाने की कोशिश कर रहा हूं तो यह हमारी अप्रोच रहने वाली है ठीक है तो यह काम करेंगे कैसे यह काम करेंगे minimum practical की help से यह चीज़े करने की कोशिश करते हैं ठीक है उसमें हम पेर्स जा लेंगे पेर्स कौन से पेर्स में होगा हमारा लिस्ट नंबर क्वामा इंडेक्स और हमारी किस बेसिस पर sorted होगी sorted on basis of min value इससाब से sorted होगी तो मैं क्या करते हैं शुरू में मिन प्रेडिक्यों ले ले ली यह container मिन प्रेडिक्यों मैं दूआ ठीक है हमारे क्या होगया लिस्ट 1 का 4 एडिक्यों हो गहां अलिस्ट 2 का मारा 0 जीर थी का मारा 5 पाइड होगया और यह a procent varible आ रहा हु एक मेक्स को मैं कार दे रहा हु जो हमारे पहले के नमबर में हर लिष्ट के उनमेसे मेक्स अलेमेंट जो हमारे दागए करेंडी तॉमारे इंटवर के आता है जो टर्वल है हमारो इंटरवल क्या निकलेगा आप सोचोगे जो हमारे minimum value है ना इन में से first values हर मतलब जो भी list के हर लिस्ट के जो पहली values है ना उन में से जो भी minimum है ना वो हमारा left value बन जाएगी minimum value current इंटरवल की हमारे 0 minimum value आजाएगी हमारे 0 का माँ पाई एक interval बन जाएगा हमने जैसे 2,0 हटाया और इस 0 को में और क्लोज राने की कोश्च करूँगा तो मैं क्या करूँगा इस 0 को 9 से उप्लिस करूँगा अगला हमारा पेर क्या आ जाएगा अगला पेर हमारा आ जाएगा अगला हमारा स्मॉल्रेश्च का 9 नमबर क्योंकि हमारा मैक्स ही अप्डेट हो रहा साथ ही साथ तो अगला मैं अगला इंटर्वाल क्या बनेगा हमारा 4 अबहुत एक का minimum 4 कमा नई म मारा अगला इंटर्वाल पडेंगी हो छेज़े क्या हो जाएगी है चीज हमारी कोच ऐसे हो जाएंगे अब अगला हमारा smallest element किया है 4 अब मैं 4 को 9 के और close आने की कोश्ची खड़ूंगा तो हमारा 4 किस से replace हो जाएगा 4 हमारा replace हो जाएगा 10 से और यह अगला हमारा consideration हो जाएगी जैसी मैंने 4 को हटाया अगला पेर के आएगा हमारा 1,10 max value भी update हो रही है साथ साथ हमारा अगला हमारा क्या पेर बन जाएगा minimum value हो गई 5 maximum value हो गई 10 हमारा 5,10 अगला पेर बन जाएगा ऐसे करके मैं पेर्स बनाता रहूँगा और जो भी हमारा best pair बनेगा at the end वो मैं select कर लूँगा और जो भी हमारी selection हो रही न अगले minimum element की वो मैं किसकी help से कर रहा हूँ minimum priority Q की help से इस तरीके से हमारी चीज़े चल रही है minimum priority Q की help से I hope आपको इस चीज़े सहन में आई होगी अगर अभी भी नहीं है तो प्लीज एक बार rewind कर लो video I am sure आपको चीज़े सहन में आएंगी एक बार सुनो तो कोशिश करो पक्का सहन में आजेंगी I hope आपने rewind कर यह होंगी अगर सहन में नहीं आए और अगर सहन में आचुग है तो well and good अब इसे code कर देते है let's move to the coding part प्यार हमने अभी तक जो भी अप्रोस देखी थी न अब इसे implement करने के बारी आजा जाती है तो मैं starting में एक variable ले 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 आँ n क्या है हमारा number of list कित्ती हमारे पास list है I am sure size हमारे पास number of list आगा मैं क्या करूंगा एक priority queue बनाँगा priority queue इसलिए क्योंकि जैसे हमारी minimum value update हो रही थी maximum value के close आते आ रही थी तो मेरेको अगली minimum value कौनजी होगी यह find करना आता तो इसे कंडिकले में क्या कर रहा था एक priority queue की help ले रहा था container की ठीक है तो मैंने priority queue बना लिए तो मैं pair store कर रहूंगा ठीक है इन priority की कोस्टों नहीं हो ओके और मैं pairs के से हिसाफ से store कर रहूंगा एक होगा हमारा सबसे पहला number के denote करेगा array में list number अगला number के denote करेगा index of number current number अगला क्या denote करेगा third number में डाल देना होगी value at that index यह तीन values में डालूंगा हर pair के अंदर हर triplet के अंदर अगर हमारे बास दो triplets हैं तो उसमें से compare करूंगा है a का value minus B का value हमारी values mean value के सबसे हमारा यह प्रैडिक्यू में चीज़े रहेंगी ठीक है हमने container रना लिए क्या करेंगे हम एक l ले रहें 0 क्योंकि आप देख सकते हैं जो हमारे limit मतलब जो हमारे range आने वाली ही वह मैंशा 1 या 1 से बढ़ी होगी wait नहीं हम क्या करते है l ले ले रहे l ले लेते है minus of 1 1 2 3 4 5 6 क्या हमने l ले लिया और एक r ले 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 रहे teacher dot no 1 2 3 4 5 6 क्या हम अभी current range ले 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 current range क्या ले ले रहे out of bound range ले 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 जो कि यह कभी आई नहीं सकती है और एक max variable और ले max variable max variable क्या होगा हमने दिखा था यह तो हमारा l ल नंबर ल आ रहा था और एक max variable र र यह हमारा answer होगा final answer होगा यह हमारा answer होगा जो हम update करते होगे बद जो currently maximum variable होगा ना जिससे हम compare कर रहा होंगे interval को हमारा max variable होगा max variable कहां से कर जाता हम integer.maxValue से initialize कर दा रहा हूँ अम मैंने क्या गिया for i equals to 0 is less than n,i plus plus यह कर दिया मैंने और minPrideQ में add कर दिया हर triplet का ठीक हर triplet क्या होंगे हमारे आयथ लिस्ट का 0th index पे क्या नंबर पड़ा है terms.get.get आयथ लिस्ट में 0th index पे जो नंबर पड़ा है वो हमारा 3rd value हो जाएगे अब हमारा max क्या होगा max will be math. dot minValutionInstance के में मारा max क्या हो जाएगा हमारा method.max . जो हमारी लिस्ट के पहले element आते जारे ना उससे compare करता जारा हूँ जो भी हमारा सारी लिस्ट के पहले numbers में से max वली होगी वो हमारी max हो जाएगी max variable में store जाएगी और लास्ट में मैं क्या return करता हूँ इनका pair बनाके lr के हमारे final answers हों के lr का pair बनाके return करता हूँ मिन कहां से निकाला मैंने min fratical में से अब मैं क्या करूँगा जो हमारा min triplet है अब मैं comparison करूँगा कैसे comparison करूँगा if r-l is greater than r-l is greater than max minus min of 2 अगर हमारा last interval कोई current interval max-min 2 हमारा answer interval l equals to min of 2 r is max अब्डेट कर दिया अब हम क्या करेंगे अब हम करेंगे index हमारा index क्योंकि smallest value ठाऊंगा अगली value होगा उस लिस्ट में अगली index वाली value को pick करना है इसलिए मैंने जो हमारा index है वो update कर दिया if min-calf-1 यानि index मैंने अब्डेट किया है वो हमारा valid है या नहीं terms.get जो हमारे current list है इसका size से अगर छोटा है updated index तब तो valid होगा अगर invalid हो रहा है अगर invalid हो रहा है मतलब list फिनिश हो जीके तो हम ब्रेक कर जाएंगे अगर valid index है तो हम क्या करेंगे min-of-2 will be changed to nums.get list number dot get min-of-1 और हम min-pad की में cat कर देंगे तो हमारा triplet है updated triplet है updated triplet हम क्या करेंगे min-pad की में आपस side करतेंगे updated triplet ठीक है अब एक बाद सचीजों का रेंट करके देख लेते हैं I hope error ना है Error आ रहा है हाँ यहाँ पे हमने max value और update ही नहीं करी है max value का update भी तो करना पड़ेगा जैसे जैसे हम नए element लाते रहे हैं और पड़ा नए element जाते रहे है max value अब्डेट रहे है max end अब्डेट कर दिया let's submit it say it ran successfully तो इस question में हमने क्या सिखा है मैं आपको observation बता देता हूँ इस question में हमने देखा जो भी हमें given काम करना है था ना उस question में हमने क्या सिखा है मैंने easy किया सबसे पहले easy चीज के लिए find क्या answer क्या होगा easy चीज के लिए find कर रहा जो भी हमारी list है ना उसके सारे first indices से जो भी interval बन रहा था उसे मैंने निकाल लिए valid interval जैसी आ गया ना अब उस valid interval का जो left वाला पार्ट था ना पाले के pass ला रहा था तो कुल मिलाके मैंने valid index निकाला और सहफे compress कर रहा रहा था ठीक है तो यार पहले एक best answer निकाल ले ना जब भी कभी कभी ऐसे question आते ना जिसमें कि हमें एक interval निकाला जैसे यार थोड़ा unique type की question था इसमें हमें ट्रेक यह थी स्टाडी में निकाल ले था अब फिर हम जो LR निकले वे थे ना उसे compress करने की कोशिश कर लेता है यह चीज हमें करनी थी अगर आपको इस type के और भी matrix वाले सवाल दिखेंगे तो आप इसमें लगा पाऊगे तो आप उन्हें ट्राइ कर सकते हो आप इसमें similar question देख सकते हो minimum window substring दिया है आप इसे try कर सकते हो I hope आपको चीज़ समझ में आई होंगी अगर चीज़ समझ में नहीं आई है तो प्रिकरी की बात दिए एक बार और वीडियो को देख लो पक्का समझ में आ जाएगी एक बार देख के तो देखो I am sure कि आपको चीज़ आने लगगी ठीक है और आपकी कोई भी suggestion हो तो आप मुझे suggest कर सकते हो चीज़ें कैसे मैं improve कर सकता हो और आपकी कोई भी बात चीज़ दो आप मुझे कर सकते हो मैं अपने telegram group पा चैनल description में देदूँगा और तब तक लिए मज़े करो खुस रहो till then take care bye bye